हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल harshwetasingh पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, एक बार फिर मैं आपके लिए वीडियो लेकर आ गई हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो हमारे आज के वीडियो का टॉपिक है योग से संबंधित प्रश्नोत्तरी। तो जैसा कि मैं आपको योग से संबंधित वीडियो इस समय दे रही हूँ, तो कल के वीडियो में मैंने आपको योग से संबंधित प्रश्नोत्तरी दिया था, उसमें मैंने थर्टी क्वेश्चन को कवर किया था, तो उसी को आगे मैं कंटिन्यू कर रही हूँ। हमारे आज के वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है और उस सीरीज का हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है। तो चलिए देखते हैं क्या है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, आसन किस प्रकार के योग के अंतर्गत आते हैं? आसन किस प्रकार के योग के अंतर्गत आते हैं? तो इसका आंसर है हठ योग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, यौगिक व्यायाम क्या है? यौगिक व्यायाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा डायनेमिक व स्ट्रेच, स्ट्रेच व स्टैटिक स्ट्रेच व्यायाम। डायनेमिक स्ट्रेच व स्टैटिक स्ट्रेच व्यायाम आपका यौगिक व्यायाम है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, अपने प्रति किए गए शारीरिक व मानसिक, यहाँ पे शारीरिक व मानसिक हो जाएगा, ठीक है, शारीरिक, यहाँ पे मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, शारीरिक व मानसिक, ठीक है। अपने प्रति किए गए शारीरिक व मानसिक स्वच्छता में क्या सन्निहित है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा नियम, ठीक है, आंसर हो जाएगा नियम। नेक्स्ट है, नेक्स्ट हम देखते हैं question number thirty one, sorry question number thirty four, नासिका मार्गों की सफाई की षटकर्म प्रक्रिया क्या है? नासिका मार्ग की सफाई की षटकर्म प्रक्रिया क्या है? तो इसका आंसर है आपका नेति क्रिया, ठीक है, नेति क्रिया द्वारा हम नासिका मार्गों की सफाई करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, आंखों को झपकाए बिना किसी बिंदु या वस्तु को एक टक देखने को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा त्राटक। आंखों को झपकाए बिना किसी बिंदु या वस्तु को एक टक देखने को त्राटक कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, व्यक्तिगत अनुशासन के नाम से किसे जाना जाता है? व्यक्तिगत अनुशासन के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा नियम। नियम को व्यक्तिगत अनुशासन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, शीतकारी क्या है? शीतकारी क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्राणायाम। शीतकारी एक प्राणायाम है एक प्रकार का, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, योग आसनों द्वारा शारीरिक स्वास्थ्य का कौन सा घटक अच्छा विकसित होता है? योग आसनों द्वारा शारीरिक स्वास्थ्य का कौन सा घटक अच्छा विकसित होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा लचीलापन, ठीक है, योग आसनों द्वारा लचीलापन अच्छे से विकसित होता है। नेक्स्ट देखेंगे योग आसनों द्वारा, ये क्वेश्चन आपका फिर से रिपीट हो चुका है, इसको आप क्रॉस कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो हम नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, नौली का संबंध किससे है? नौली का संबंध किससे है? तो इसका आंसर हो जाएगा षटकर्म, ठीक है, नौली का संबंध हमारा षटकर्म से है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, अहिंसा किसका भाग है? जो मैंने आपको कल बताया था कि यम नियम आसन हम लोग षटकर्म जो पढ़ते हैं तो कैसे पूछता है, तो ऐसे ही पूछता है कि अहिंसा किसका भाग है, तो इसका आंसर हो जाएगा यम का। अहिंसा जो है यम का भाग है। अब कुछ लोग अगर नहीं पढ़े होंगे तो वो नियम सोचेंगे कि नियम में है क्या, क्या है किसमें, ये कंफ्यूज जाएंगे, तो ध्यान रखिएगा, ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 42, प्राणायाम का संबंध किससे है? प्राणायाम का संबंध किससे है? तो इसका आंसर हो जाएगा शरीर व मन दोनों से। प्राणायाम का संबंध शरीर व मन दोनों से है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 43, योग कक्षा में छात्रों को एक बड़े समूह में के बैठने की सुविधाजनक व्यवस्था में सम्मिलित किया जाना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा दो पंक्तियों में, एक सेकेंड, दो पंक्तियों में बिना अंतराल के और शिक्षक हेतु डायस के साथ सम्मिलित किया जाना चाहिए। ठीक है, यानी कि जब योग कक्षा में जब छात्र बैठे होते हैं, उनकी संख्या ज़्यादा होती है, तो उनको दो लाइन में बैठाया जाए और जो शिक्षक है, जो आपका ट्रेनिंग दे रहा है, जो प्रशिक्षण दे रहा है योग का, उसको एक डायस पे थोड़ा ऊंचे स्थान पे बैठना चाहिए ताकि जिससे सारे लोग उनको देख सकें। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 44, किसी छोटी योग कक्षा के लिए विद्यार्थियों को बैठने की सर्वाधिक उत्तम व्यवस्था कौन सी होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा वृत्ताकार। ध्यान रखिएगा कि जब समूह में ज़्यादा लोग होते हैं तो उनको क्या किया जाता है कि दो लाइन में बैठाया जाता है और जो योग शिक्षक होता है वो डायस पे बैठता है एक ऊंचे स्थान पे। ठीक है, और जब बच्चे कम होते हैं तो उनको वृत्ताकार में बैठाया जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 45, एकाग्रता के लिए सबसे उत्तम योग क्या है? एकाग्रता के लिए सबसे उत्तम योग क्या है? तो इसका आंसर है राजयोग। राजयोग आपका एकाग्रता के लिए किया जाता है या राजयोग से हमारी एकाग्रता विकसित होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 46, भारतीय योग संस्थान किस शहर में स्थित है? भारतीय योग संस्थान किस शहर में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। ठीक है, भारतीय योग संस्थान हमारा नई दिल्ली में स्थित है। तो आपको मैं बता दूं कि जो भारतीय योग संस्थान है वह एक स्वायत्त संस्थान है। ठीक है, और जिसे मतलब ये आयुष विभाग द्वारा स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा के तहत स्थापित किया गया है। ठीक है, आयुष विभाग द्वारा स्वास्थ्य व कल्याण परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत इसको स्थापित किया गया है और इसे मोरारजी देसाई राष्ट्रीय योग संस्थान के नाम से भी जाना जा सकता है। हो सकता है आपके कुछ एग्जाम में पूछ ले, तो ध्यान रखिएगा कि जो भारतीय योग संस्थान है उसे मोरारजी देसाई राष्ट्रीय संस्थान के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हमारा क्या है क्वेश्चन नंबर 47, किसी विद्यार्थी द्वारा किसी विशिष्ट योग अभ्यास को सीखना किस पर निर्भर करता है? किसी विद्यार्थी द्वारा किसी विशिष्ट योग अभ्यास को सीखना किस पर निर्भर करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रशिक्षक के स्पष्ट प्रशिक्षण पर। ठीक है, अगर एक जो प्रशिक्षक है, जो योग का प्रशिक्षक है, वो स्पष्ट प्रशिक्षण दे तो उससे विद्यार्थी जो है वो बहुत अच्छे से सीखते हैं। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, बाह्य, यहाँ पे बाह्य नहीं हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा बाह्य। ठीक है, बाह्य विषयों के संपर्क से इंद्रियों का निग्रह करने को क्या कहलाता है? ठीक है, ये व्यास नहीं होगा। ठीक है, बाह्य विषयों के संपर्क से इंद्रियों का निग्रह करने को क्या, क्या निग्रह करना क्या कहलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा प्रत्याहार। ठीक है, प्रत्याहार। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, आर्य अष्टांगिक मार्ग किसकी देन है? आर्य अष्टांगिक मार्ग किसकी देन है? तो इसका आंसर हो जाएगा बुद्ध की। ठीक है, बुद्ध ने आर्य अष्टांगिक मार्ग दिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एक ज़रूर कीजिए। एक छोटा सा, मैं बार बार कहती हूँ कि एक छोटा सा कमेंट भी ज़रूर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। ओके, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक आप देख रहे हो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, षटकर्मों के अभ्यास की सलाह कब दी जाती है? षटकर्मों के अभ्यास की सलाह कब दी जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आसन और प्राणायाम के पहले। ठीक है, जो हम षटकर्म करते हैं, जो हमारा नेति, धौती, नौली, वस्ती, प्राणायाम, सॉरी कपालभाति और त्राटक है, ये आपके षटकर्म हैं। तो इसको कब करने की, आ, इसको अभ्यास करने की सलाह कब दी जाती है? तो आसन और प्राणायाम के पहले। हम आसन करने जा रहे हैं, प्राणायाम करने जा रहे हैं, तो उससे पहले हमको ये षटकर्म कर लेना चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, योग वशिष्ठ ने किस योग पर बल दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ज्ञान योग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, योग के किस अंग के अभ्यास द्वारा व्यक्ति द्वंद्वों से आसानी से प्रभावित नहीं होता है? यहाँ द्वंद्व हो जाएगा, ये सही से ले नहीं रहा था द्वंद्व, कैसे लिखा जाता है हिंदी में, इसने ऐसे लिखा नहीं जाता है तो वो ले नहीं रहा था सही से। ठीक है, तो योग के किस अंग के अभ्यास द्वारा व्यक्ति द्वंद्वों से आसानी से प्रभावित नहीं होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आसन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, अपरिग्रह किसके अंतर्गत आता है? अपरिग्रह किसके अंतर्गत आता है? तो इसका आंसर हो जाएगा यम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, शिक्षा का उद्देश्य मुख्यतः क्या लाना है? शिक्षा का उद्देश्य मुख्यतः क्या लाना है? तो इसका आंसर है विद्यार्थियों में बदलाव। ठीक है, एक विद्यार्थी में बदलाव लाना ही शिक्षा का उद्देश्य होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव, शरीर में स्थायी तो तथा मन में एकाग्रता, स्थायित्व हो जाएगा, यहाँ तो आ गया है, यानी कि शरीर में स्थायित्व तथा मन में एकाग्रता लाने के लिए शरीर को विशेष मुद्रा में रखने को क्या कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा हमारा आसन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 56, मन को पवित्र करने हेतु क्या आवश्यक है? मन को पवित्र करने हेतु क्या आवश्यक है? तो आंसर हो जाएगा प्राणायाम। ठीक है, मन को पवित्र करने हेतु प्राणायाम आवश्यक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 57, इंद्रियों को वश में रखने संबंधी योग कौन सा चरण है? इंद्रियों को वश में रखने संबंधी योग का कौन सा चरण है? तो आपका प्रत्याहार, यानी कि प्रत्याहार में हम इंद्रियों पे अपने कंट्रोल करते हैं। ठीक है, उनको अपने नियंत्रण में रखने का प्रयास करते हैं या प्रत्याहार द्वारा हम अपने इंद्रियों को अपने वश में रखना सीख जाते हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 58, ध्यान की पराकाष्ठा किस में होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा समाधि में। ठीक है, ध्यान की पराकाष्ठा ही समाधि है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 59, क्वेश्चन नंबर 59, धनात्मक शक्ति यानी कि सूर्य एवं ऋणात्मक शक्ति यानी कि चंद्र, इन दो शक्तियों के परस्पर मिलन को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा हठ योग। ठीक है, इन यानी कि जब हम बाईं नाक से और दाईं नाक से सांस लेते हैं, जब हम दाईं नाक से सांस लेते हैं तो उसे सूर्य कहा जाता है, जब हम बाईं नाक से सांस लेते हैं तो उसे चंद्र कहा जाता है। तो उसे धनात्मक ऋणात्मक जब इन दोनों का मिलन ही जब एक पॉइंट में मिलते हैं तो उसी को हमारा हठ योग कहते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 60, योग का प्रचलित रूप क्या है? योग का प्रचलित रूप क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा अष्टांग योग। ठीक है, अष्टांग योग योग का प्रचलित रूप है। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा आज का वीडियो का 30 क्वेश्चन और इस योग एक नज़र में हमारा 60 क्वेश्चन है। एक वीडियो आपका इस, इस टॉपिक पे एक और आएगा, योग मतलब जिसमें हम थोड़ा सा आसनों के बारे में जानेंगे, मतलब डिटेल में नहीं, उसका यही जैसे आपका वन लाइनर क्वेश्चन आंसर ही होगा जो हमारे एग्जाम में पूछता है। तो कल उस पर एक वीडियो रहेगा और इस तरह से हम लोग शॉर्ट में ही योग के बारे में थोड़ा सा जान जाएंगे क्या है एग्जाम, हमारे एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछता है योग से संबंधित। ठीक है, तो अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। Okay, thank you so much and all the.